है। तो देखिए शुरू करते हैं आज के कुछ राजस्थानी शब्द जो हमारे पास हैं। <clears throat> हमारे पास एक शब्द है भोमका। भोमका राजस्थानी भाषा में शमशान घाट को कहा जाता है भोमका। ओलियूं, याद कि माने पीवरी ओलियूं आवे। अपने राजस्थानी गीतों में भी ये शब्द सुना है। तो ओलियूं का अर्थ होता है याद। इसे आगे का शब्द है निवेड़, यानी कि निपटारा करना। जैसे कि राजस्थानी भाषा में कह देते हैं कि इन झगड़े को तो कोई निवेड़ ही कोनी, यानी कि इसका कोई निपटारा ही नहीं हो रहा। तो निवेड़ का अर्थ होता है निपटारा। आगे एक शब्द है हमारे पास चौकियो। चौकियो कहते हैं छोटी चौकी। प्राचीन काल से ही राजस्थानी संस्कृति और सभ्यता में विशेष रूप से घरों के आगे छोटी छोटी चौकियां बनी होती है, इन्हें ही कहा जाता है चौकियो। और कमरे के आगे भी छोटी चौकी बना दी जाती है, यही चौकियों कहलाती है। यानी कि छोटी चौकी जो होती है उसे क्या कहा जाता है? चौकियो। आगे का शब्द है हमारा बूहो। बूहो किसे कहते हैं कि घर, मकान और कमरे का द्वार, कि छोरा बूहो खोल दे, छोरा बूहो खोल दे, यानी कि दरवाजा, घर का जो दरवाजा है, कमरे का जो दरवाजा है, द्वार है, उसे क्या कहा जाता है? बूहो। आगे का हमारा शब्द है ओरडी। राजस्थानी भाषा में रसोई घर के लिए कहा जाता है ओरडी। बूंटो, पौधा जो लगाते हैं उसके लिए कहा जाता है बूंटो। पुनरो बूंटो लगायो, यानी कि पौधा लगाना। <clears throat> बाटो दगड़ पत्थर के लिए कहा जाता है। कई बार बच्चे जो हैं वो शरारत करते हैं तो एक बच्चा कहता है कि हूँ तेरे माथे में बाटो दे काट छूँ, हूँ तेरा दगड़ री देऊँ ला। तो ये शब्द जो होते हैं बाटो और दगड़, ये पत्थर के पर्याय हैं। राजस्थानी में पत्थर को कहा जाता है बाटो या दगड़। अगला शब्द देखिए दीठ। दीठ का मतलब होता है दृष्टि या नजरिया, अपना जो दृष्टिकोण होता है उसे कहा जाता है दीठ। कि हमारी दीठ जमा साफ साफ है, जमा साफ है, इनमें कोई दोष नहीं है। तो साफ नजरिया होना कहा जाता है दीठ। ओपरो, ओपरो कहा जाता है अपरिचित। कई बार हम राजस्थानी भाषा में जैसे गाय को दुहने के लिए, गाय को एक महिला लगातार दुह रही है और दूसरी महिला या पुरुष उसको दुहने के लिए जाता है तो वह क्या है कि छलांग लगाती है, चमकती है, दूध नहीं देती, उसे कहा जाता है ओपरोपना करना, यानी कि वह अपरिचित व्यक्ति से अपना दूध जो है निकलवाने में हिचकिचाहट सी करती है। तो इस प्रकार ओपरो का अर्थ होता है अपरिचित।
अगला शब्द है बणगट। बणगट का मतलब होता है बनावट। बनावट, किसी भी तरह की बनावट को हम क्या कहा, राजस्थानी में क्या कहते हैं? बणगट। ठोड़, स्थान, पतोनी किसे ठोड़ गयो हुसी, यानी कि ठोड़ का मतलब होता है स्थान, थे किसी ठोड़ रहे हो, यानी कि आप किस स्थान पर रहते हो। आगे का शब्द है बेसी। बेसी का मतलब होता है ज़्यादा। थोड़ो बेसी दूध पिया कर भाई, बहुत पतलो होतो जा रही है। बेसी का मतलब होता है ज़्यादा, यानी कि नापतोल की इकाई। आगे देखिए, श्रद्धा, शारीरिक सामर्थ्य या क्षमता। श्रद्धा अगर कहें तो हिंदी में इसे इस प्रकार लिखा जाता है श्रद्धा। श्रद्धा का मतलब होता है अपनी श्रद्धा अनुसार, अपनी आस्था अनुसार या अपने सामर्थ्य के अनुसार। तो श्रद्धा का मतलब हुआ सामर्थ्य, शारीरिक क्षमता या क्षमता। क्षमता भी कह दिया जाता है। और शारीरिक सामर्थ्य क्यों कहा जाता है? जैसे एक स्वास्थ्य खराब होने पर राजस्थानी भाषा में कह देते हैं कि आज मेरी श्रद्धा कोनी, तो ये स्वास्थ्य ठीक नहीं होने को भी ये कह देते हैं कि मेरी श्रद्धा कोनी। और श्रद्धा, इस श्रद्धा के अर्थ में ये क्षमता आ जाता है। आगे का जो हमारा शब्द है वो है जोड़ायत। जोड़ायत राजस्थानी भाषा में कहते हैं जोड़ायत। पति, पत्नी या अर्धांगिनी जो होती है उसको कहा जाता है जोड़ायत। भाग फूटो राजस्थानी भाषा में कहते हैं बड़ो भाग फूटो आदमी है, यानी कि अभागा। कावड़, बुरा काम, बड़ा कावड़ काम करे भैया। कावड़ का मतलब होता है बुरा। सावड़, सावड़ का मतलब होता है अच्छा। आगे हमारे पास शब्द है मींगना। मींगना, ऊंट का जो गोबर होता है, इस प्रकार से इसके गोले होते हैं ऊंट के जो गोबर के, उनको कहा जाता है मींगना। आगे का शब्द है टोगड़ियो। गाय का जो बच्चा होता है उसको क्या कहा जाता है? टोगड़ियो कहा जाता है। छोटा बच्चा गाय का उसको टोगड़ियो कहा जाता है। पाडियो, पाडियो कहा जाता है भैंस के बच्चे को। पाडियो किसे कहा जाता है? भैंस के बच्चे को। तो भैंस के बच्चे को कहा जाता है पाडियो। आगे शब्द है कुकरियो कलूरियो। कुतिया का बच्चा, कुतिया का छोटा जो बच्चा होता है उसको कहा जाता है कुकरियो या कलूरियो। फिर कुरियो या टोडियो, ऊँटनी का जो बच्चा होता है उसको कहा जाता है टोडियो या कुरियो। गाल, गाली, गाली देने को गाल कहा जाता है राजस्थानी भाषा में कि माऊ मन ओ टिंगर गाल काढ़े, यानी कि अपशब्द जो बोले जाते हैं राजस्थानी भाषा में उनको गाल कहा जाता है। गाल, गाल कपोल को कहा ही जाता है हिंदी भाषा में। ये गाल, गाल और गाल अलग अलग समझाने के लिए यहाँ लिखे गए हैं। गाल शब्द जो है वो हिंदी का ही है।
आगे शब्द हमारे पास है निसर्मो। निसर्मो का मतलब बेशरम। भाई तू बड़ो निसर्मो हो रहे आजकल, यानी कि शर्म न आना। शरारत करने वाले बच्चे को कहते बड़ो निसर्मो टिंगर है, तो बेशर्म को कहा जाता है निसर्मो। नुगरो, गुण न मानने वाले को राजस्थानी भाषा में नुगरो कहा जाता है, कि जो गुण न माने कि भाई वो बड़ो नुगरो आदमी है। लेवाड़, लेने वाले को लेवाड़ कहा जाता है और देने वाले को देवाड़ कहा जाता है। राजस्थानी भाषा की शब्दावली की बड़ी अनूठी और अद्भुत बातें हैं, बड़े मीठे और सुहावने शब्द हैं जो कि मनमोहक हैं। तो लेवाड़ और देवाड़ देखिए कितने शानदार शब्द हैं यहाँ पर। आगे का हमारा जो शब्द है वो है दावण। चारपाई में डाली गई रस्सी। हम देखते हैं कि घर पे जो चारपाई हमारे पास बनी होती है उसमें इस प्रकार से कुछ रस्सियाँ इस प्रकार डाली होती है, इधर से इधर चारपाई गूंथ करके बनाई होती है, सूत गूंथ करके, और इधर एक रस्सी डाली होती है, इसे ही कहा जाता है दावण। आगे का जो हमारा <clears throat> शब्द है वो है पगांतियो। पगांतियो किसे कहा जाता है? चारपाई के पैर के तरफ वाला भाग, यानी कि जो जिस तरफ दावण डली होती है ना, दावण वाला भाग जो होता है उसको क्या कहा जाता है? पगांतियो। यानी कि जिस तरफ हमारे पैर होते हैं उसे पगांतियो कहा जाता है। कुड़छो, कुड़छो क्या होता है कि जैसे सब्जी बनाने की कड़छी होती है उसी प्रकार का लोहार जो होते हैं प्रजाति, लोहार जाति के लोग जो होते हैं वो कुड़छो बना करके लाते हैं, जिसमें अंगारे वगैरह डाल करके इधर उधर दूसरे चूल्हे, एक चूल्हे से दूसरे चूल्हे में डाला जाता है। तो क्या होता है, ये लोहे का बड़ा चमचा या कड़छी। डगरो, डगरो ऊंट को कहा जाता है। गेबर, राजस्थानी भाषा में हाथी को कहा जाता है गेबर। ध्यान रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट शब्द है ये। राजस्थानी भाषा में हाथी को क्या कहा जाता है? गेबर। मिर्गलो, मिर्गलो हिरण के लिए मिर्गलो शब्द का प्रयोग किया जाता है। मिर्गलो हिरण को कहा जाता है। दड़ी, दड़ी किसे कहा जाता है? बॉल को। जो खेलने की बॉल होती है, जो गेंद होती है, उसे क्या कहा जाता है? दड़ी। जिससे खेल खेलते हैं हर दड़ी या हर दड़ो खेलते हैं, एक खेल जिसमें बॉल का प्रयोग किया जाता है। कपड़े की जो गेंद बनी होती है राजस्थानी में, और उसे कहा जाता है दड़ी। खलड़ी, कपड़े की बनी गुद्दड़, कपड़े की बनी गुद्दड़ जो होती है उसको क्या कहा जाता है? खलड़ी कहा जाता है। फिर आगे हमारे पास शब्द है लीलाड़। लीलाड़, लीलाड़ को कहा जाता है माथा या मस्तक, कि इंगो तो लीलाड़ बड़ो चौड़ो है। लीलाड़ यानी कि मस्तक, माथा।
आगे हमारे पास शब्द है ढेलड़ी। मोरनी के लिए राजस्थानी भाषा में एक शब्द प्रयोग किया जाता है ढेलड़ी या ढेलकी कहा जाता है। तो ये ढेलड़ी शब्द का अर्थ है मोरनी। फलको, जो गेहूं की रोटियां बनी होती है, गेहूं की जो रोटी बनी होती है उसको फलको कहा जाता है। गेहूं की रोटी को फलको कहा जाता है। और जो बाजरे की जो रोटी बनी होती है, बाजरे की रोटी को क्या कहा जाता है? सोगरा कहा जाता है। बाजरे की रोटी को सोगरा कहा जाता है, सोगरा या होगरा कहा जाता है। आगे का हमारा शब्द है बाखड़। बाखड़ क्या होता है? राजस्थानी खास करके घरों के अंदर हम गांव में देखते हैं, घर के आंगन के आगे की खुली जगह बाखड़ रखने का बड़ा रिवाज होता है कि जितनी बड़ी बाखड़ होगी उतना ही घर अच्छा लगेगा। यानी कि आंगन के आगे का जो खुला पार्ट पड़ा है उसे बाखड़ कहा जाता है। पडुत्तर, कि मैं बिन पडुत्तर तो दे दियो, यानी कि प्रत्युत्तर, उत्तर के बदले में दिया गया उत्तर क्या कहलाता है? पडुत्तर। फूटरो, भाई थारो छोरो तो बड़ो ही फूटरो है, या कह देते हैं कि आ चीज तो बड़ी फूट रही है। फूटरो का मतलब सुंदर। अणुतो, अणु का मतलब, अणुतो का मतलब होता है बहुत सारा, <clears throat> कि मैं अणुतो सामान बाजारों ले गया आयो। अणुतो का मतलब बहुत सारा। <clears throat> अगला शब्द जो हमारा है डागड़ो। डागड़ो राजस्थानी भाषा में सीढ़ी के लिए कहा जाता है। जो घर में सीढ़ी बनी होती है या जो लकड़ी की सीढ़ी बनी होती है उसको क्या कह दिया जाता है? डागड़ो। <clears throat> पाल, खेत के चारों तरफ रेत का एक टीला बना दिया जाता है, खेत से मिट्टी निकाल करके बाहर की तरफ, और उसे कहा जाता है पाल। आगे हमारे पास शब्द है सियाड़ो। राजस्थानी भाषा में सर्दी के लिए एक शब्द प्रयुक्त होता है, उसे कहते हैं सियाड़ो। क्या कहा जाता है? सियाड़ो। सर्दी को राजस्थानी भाषा में कहा जाता है सियाड़ो। <clears throat> आगे एक शब्द हमारे पास उनाड़ो, गर्मी के लिए उनाड़ो कहा जाता है। देखिए राजस्थानी भाषा की बड़ी अनूठी परंपरा है, बड़े ही मीठे शब्द हैं सियाड़ो, उनाड़ो। सियाड़ो यानी सर्दी, उनाड़ो यानी गर्मी। बड़ी अद्भुत शब्द, बड़े ही मनमोहक शब्द हमारे पास हैं राजस्थानी भाषा के। ये बहुत ही चर्चित शब्द हैं और प्रचलित शब्दों को ही इस बार राजस्थानी भाषा के प्रचलित जो शब्द हैं उनको हिंदी भाषा में Reet के अंतर्गत शामिल किया गया है। तो आप थोड़ा ध्यान से इनको देखिए। कुछ ऐसे शब्द जो हमारे सामने होते हैं, हम उनको प्रयुक्त करते हैं उनको आम भाषा में, लेकिन क्या है हम उन पर ध्यान नहीं दे पाते कि उनका हिंदी अर्थ क्या होता है। आगे शब्द है एक बिरखा। बिरखा का मतलब होता है बरसात के। अब की बार तो बिरखा ही कोनी हुई, बहुत थोड़ी बिरखा हुई है, तो बिरखा का मतलब होता है बरसात। आगे शब्द है छागड़ो। छागड़ो क्या होता है?
<clears throat> पानी ठंडा रखने का एक पात्र होता है, जो कि गर्मियों में ठंडा पानी रखने का एक पात्र होता है, जो कि पुराने समय में भेड़ या गाय चराने के लिए जब जाते थे तो फ्रिज नहीं होता था, उस समय उसका प्रयोग किया जाता था। छागड़ो एक बड़ा ही अलग टाइप का कपड़ा होता है, उसमें पानी जो होता है जितनी गर्म हवा चलती है उतना ही और ठंडा होता जाता है। बड़ी अनूठी चीज़ें राजस्थानी संस्कृति में रही हैं। बावली, बावली किंकर प्रजाति का वृक्ष जिससे गोंद प्राप्त होता है। बावली, बावली क्या होता है? इससे गोंद प्राप्त किया जाता है। किक्कर प्रजाति का एक वृक्ष होता है बावली। आगे का हमारा शब्द है जुहारी। जुहारी क्या होता है? राजस्थानी संस्कृति में सास द्वारा दामाद को जो पैसे दिए जाते हैं, जब दामाद अपने ससुराल जाता है तो उसे सलाम सलाम करवाना भी कहते हैं। तो जुआरी शब्द जो है इसका अर्थ है सास द्वारा दामाद को पैसे देना, ये नेगचार होता है राजस्थानी संस्कृति का एक, इसे जुआरी कहा जाता है। जड़ूलो, जड़ूलो क्या होता है? जन्म के बाद पहली बार बच्चे के बाल काटना, इसे कहा जाता है जड़ूलो उतारना। खास करके राजस्थान में एक रिवाज, रीति रिवाज रहे हैं कि देवताओं के नाम से जड़ूलो उतारा जाता है। <clears throat> तो जड़ूलो क्या होता है? जन्म के बाद पहली बार बच्चे के बाल काटने को जड़ूलो कहा जाता है। आगे शब्द देखिए, उर्णियों या ऊर्णो। तो भेड़ का जो बच्चा होता है उसको उर्णियों कहा जाता है। मीमणो, मीमणियों या मेमणो, बकरी का जो बच्चा होता है उसको मेमणियों या मेमणो कहा जाता है। तो ये तो थे राजस्थानी भाषा के कुछ महत्वपूर्ण शब्द जो आपके समक्ष मैंने प्रस्तुत करने की कोशिश की और अच्छे से समझाने की कोशिश की। उम्मीद है कि आपको ये पसंद आए होंगे और आपकी परीक्षा में बहुत ही लाभदायक साबित होंगे। आपसे निवेदन है कि कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस सामग्री को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी अधिकाधिक रूप में इसका फ़ायदा उठा सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।